हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं सुधा मिश्रा, Calibre Adda पे आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, हम सब पढ़ रहे थे अलंकार। अलंकार के कुछ पार्ट कल हमने क्लियर कर लिए थे, उसमें से शब्दालंकार के जो चार भाग होते हैं उसमें से तीन भाग हमने पढ़ लिए थे। अब लास्ट और चौथा भाग बचता है वक्रोक्ति अलंकार। ठीक है, आज हम स्टार्ट करेंगे वक्रोक्ति अलंकार, जो कि शब्दालंकार का चौथा अलंकार है। अलंकार को स्टार्ट करने से पहले फिर आपको याद करा दूं कि वीडियो ऑन करते ही आप लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते रहें, तुरंत कर दें। ठीक है, ये मुझे अलग तरह की टॉनिक, अलग तरह की एनर्जी देता है। मेरी आंखों में इसको देख के ही चमक आ जाती है कि हाँ लाइक आ गया। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं वक्रोक्ति अलंकार। चौथा क्या था? वक्रोक्ति अलंकार। आई होप आपको पिछले तीन अलंकार समझ में आ गए होंगे। हमने अनुप्रास अलंकार पढ़ा था, उसके पांच पार्ट थे, ठीक है, और उसके बाद दूसरा अलंकार हमने श्लेष पढ़ा था, तीसरा यमक पढ़ा था। अनुप्रास के पांच अलंकार के अलंकार के पांच पार्ट जो होते हैं वो आप भूल जाते हैं, उसके आधार पे बताया था आपको। छह का अनुप्रास तीन बार उसकी आवृत्ति, दो बार आवृत्ति हो, वृत्ति अनुप्रास तीन बार आवृत्ति हो, लाटा अनुप्रास, लाटा अनुप्रास वाक्य की आवृत्ति हो, और आपका अंत्यानुप्रास अंत का अक्षर मिलता हो उसकी आवृत्ति हो, और था श्रुत्यानुप्रास, ठीक, जो सुनने जिसकी तुकबंदी हो, मतलब सुनने में दो लाइन एक से लगे लगातार। ठीक है, तो इस तरह से हमने बताए थे। फिर श्लेष और यमक, शेष यानी चिपका हुआ बताया, और यमक, यमक यानी एक शब्द अधिक बार आया और उसके अर्थ भी अलग अलग हो। ठीक है, इस तरह से हमारे तीन अलंकार हो गए थे। आज हमारा स्टार्ट है वक्रोक्ति अलंकार। इसमें वक्रोक्ति, वक्र का अर्थ ही होता है क्या? वक्र। आपने गणित में भी पढ़ा होगा वक्र, यानी कुछ टेढ़ा मेढ़ा सा, यानी इसमें श्रोता के कथन का, सॉरी वक्ता, वक्ता के कथन का अर्थ या आशय दूसरे अर्थ में लिया जाता है। अर्थात जो काव्य होता है जिसमें वक्ता या श्रोता का कोई सब, आपस की बातचीत चल रही हो, वार्तालाप चल रहा हो, उसमें वक्ता जो होता है वो कहता कुछ और है, लेकिन जो श्रोता होता है वो कुछ सम, और समझता है। तो इसमें उस दूसरे आशय में अर्थ ले लिया जाता है। और ये अर्थ लेने का तरीका दो तरह का होता है, एक तो वो अनजाने में या एक जानबूझकर। तो इसी के आधार पर वक्रोक्त अलंकार भी दो प्रकार का बटा है। पहला है काकु वक्रोक्ति। पहला क्या है? काकु वक्रोक्ति, ठीक है। इसमें वक्ता की कही बात को श्रोता उसकी कंठ में कोई कमी या वाणी वाणी में कोई भी दोष हो, दोष के कारण अलग अर्थ में समझ लेता है, ठीक है। ठीक है, इसमें जो वार्तालाप हो रही होती है, इसमें वक्ता जो बात कहता है और जिससे कहता है वो सुन, सुनने वाला, उसके चाहे बोलने का तरीका ऐसा हो या उसके कंठ में कोई अवरोध हो या वो तुतलाता हो या किसी तरह के उसके अंदर वाणी दोष हो, जिसकी वजह से जो श्रोता होता है वो उसका अलग अर्थ निकाल लेता है। कैसे निकालता है वो देखते हैं। देखो, कहते हैं, वक्ता कह रहा है देते हैं वरदान शिव, भाव चाहिए मीत।
अब इसमें देखिए दो तरह की बात हो रही है, ठीक है? इसमें दो मित्र आपस में बात कर रहे हैं। पहला कह रहा है, देते हैं वरदान शिव, भाव चाहिए मीत। ठीक है? वो कह रहा है कि भोले भग, शिव भगवान जो हैं वो वरदान देते हैं। आपके अंदर मन में ऐसा भाव होने चाहिए, ऐसी श्रद्धा होनी चाहिए कि भगवान वरदान दे दें। आप सच्चे मन से मांगोगे भगवान सारे वरदान देंगे। तो उसी आशय को लेते हुए वो कहता है, देते हैं भगवान शिव, भाव चाहिए मीत, यानी मन का भाव होना चाहिए। लेकिन उसका मित्र जो है वो उसके मन में तो कुछ और ही चल रहा होता है, तो उस दोष की वजह से वो समझ लेता है भोले को वरदान हित भाव चाहिए मीत, मतलब कि भोले से वरदान मांगना है तो भाव देना पड़ेगा, मतलब उनको किसी तरह का लोभ लालच या पैसा देना पड़ेगा। तो दोनों में अर्थ देखिए, वो मन के भाव की बात कर रहा है और ये रुपए पैसे के भाव की बात कर रहा है। तो किसी कारणवश, कारण कुछ भी लगा हो, उसने उस भाव का गलत अर्थ निकाल लिया। वाक्य वही है, देते हैं भगवान वरदान से वो भाव चाहिए मैं तो उसे भगवान को श्रद्धा या भाव चाहिए, लेकिन वो कहता है देते हैं भोले को वरदान हेतु भाव चाहिए मीत, मतलब भगवान को भी पैसा चाहिए तब वो वरदान देंगे। तो इस तरह से यहाँ काकु वक्रोक्ति अलंकार हो जाता है। ठीक है, अब दूसरा आता है श्लेष वक्रोक्ति। इतना ही मैं रब करती हूँ, आप स्क्रीनशॉट सबका लेते जाइएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जितनी चीजें मैं बता रही हूँ हर जगह आपको शायद अवेलेबल ना हो, ना ही मिल पाए, इस वजह से आपको ये नोट कर लेना बहुत जरूरी है। दूसरा है श्लेष वक्रोक्ति। ठीक है, श्लेष का अर्थ आप समझते ही हैं, चिपका हुआ। इसमें जो श्रोता होता है, श्रोता जानबूझकर जानबूझकर वक्ता के कहे वाक्य का गलत अर्थ निकाल लेता है। ठीक है, कई बार ऐसा हम लोग के साथ भी होता है, किसी की बात नहीं सुनना चाहते, नहीं समझना चाहते, तो जो हमारे सामने वाला है जिससे हम बात कर रहे हैं उससे कुछ गलत ही अलग ही अर्थ निकाल लेते, वो कहता कुछ और है और हम उसका गलत मतलब निकाल के कुछ और जवाब देते हैं। चलना है तो वो प्रश्न पूछ रहा है, तो हाँ जाना है जाओ। जैसे हम दो कई बार फैमिली में होता है कि मार्केट जाने की बात हो रही है, मार्केट जाना है तो वो पूछ रहा है हमसे कि मार्केट जाना है, लेकिन हम तब जवाब नहीं देते, कहते मार्केट जाना है तुम जाओ, मुझे क्यों बता रहे हो। ऐसे घर में कई बार होती है। तो इसी तरह की बातों को श्लेष वक्रोक्ति में लिया गया है। तो कभी गुस्से के कारण, कभी किसी विवाद के कारण वो गलत अर्थ निकाल लेता है, ठीक है। तो यहाँ थोड़ा सा जो वर्णन है वो राधा कृष्ण का ही है, उन्हीं में ज्यादा मनुहार होती थी, इसी तरह के थोड़े लड़ाई झगड़े होते थे, तो वो उदाहरण मैं दे रही हूँ। ठीक है, ये जैसे पंक्तियां हैं, इसमें राधा और कृष्ण में आपस में झगड़ा हो गया है और राधा गुस्से से कम, अपने कमरे में चली जाती हैं। कृष्ण भगवान उनको मनाने पहुंचते हैं, तो वो कह, दरवाजा खटखटाते हैं, तो राधा जी बोलती हैं कौन द्वार पर, क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है ना, तो पूछती है कौन द्वार पर, कि द्वार पर कौन आया है। तो कृष्ण भगवान कहते हैं हरि मैं राधे। हरि का मतलब कृष्ण भगवान को हरि भी कहते हैं, तो राधे मैं हरि हूँ आया हूँ। तो राधा जी तो गुस्सा है, तो वो कहती हैं हरि भगवान को भी कहते हैं, विष्णु भगवान को भी, तो उन्हीं का रूप कृष्ण भगवान थे, तो कहती है मैं हरि हूँ, तो हरि बंदर को भी कहते हैं। तो राधा जी भगवान से मतलब नहीं निकालती हैं, बंदर से जानबूझकर कहती हैं क्या वानर का काम यहाँ, यहाँ बंदर का क्या काम है, तुम यहाँ क्यों आए हो। तो देखिए क्या है, वो अपने आप को रहे और वो बंदर से अर्थ निकाल रही है। देखिए जब आपको अलंकार पढ़ना है तो अलंकार की पहचान करने के लिए, अलंकार को समझने के लिए अनेकार्थी शब्द आपको बहुत पढ़ना पड़ेगा। अनेकार्थी शब्द, पर्यायवाची शब्द, तो जैसे ये बंदर का पर्यायवाची है, हरि। तो ऐसे शब्दों को आपको बहुत अध्ययन करना होगा। मैं बहुत बहुत सारे शब्द आपको दूँगी, उसमें कुछ पढ़ाना नहीं है, मैं डायरेक्ट बोर्ड पर लिख दूँगी। अगर आपका कोई कमेंट आता है तो मैं पीडीएफ भी सेंड कर दूँगी, ठीक है? तो इस तरह से हम देखते हैं कि यहाँ पे श्लेष वक्रोक्ति होती है, ठीक है? जैसे हरी है ना तो हरी के का दूसरा अर्थ भी निकल आया है, उसी में दूसरा अर्थ भी चिपका हुआ है, ठीक है? अब यहाँ पे हमारा शब्दालंकार समाप्त हो जाता है। अब आगे हम पढ़ते हैं अर्थालंकार। देखते देखते इसको अगर छूट गया है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट करते रहिए, मुझे थोड़ी थोड़ी सी एनर्जी देते रहिए। नेक्स्ट आता है अर्थालंकार। ठीक है, देखिए जब शब्दों के माध्यम से एक चमत्कार उत्पन्न हो या उसके मतलब तत्वों के में के आधार पर, शब्द के आधार पर किसी काव्य में चमत्कार उत्पन्न हो तो वहाँ शब्दालंकार। जब किसी अर्थ के पंक्ति के अर्थ के आधार पर चमत्कार उत्पन्न हो तो अर्थालंकार। ठीक है, थोड़ा सा हम लिख लेते हैं। देखिए, जब किसी काव्य में अर्थ के आधार पर चमत्कार उत्पन्न हो वह अर्थालंकार होता है। ठीक है, अर्थालंकार को हम जनरली मान लेते हैं ये सौ प्रकार के होते हैं। सभी प्रकार हम नहीं पढ़ते हैं, ना पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर हम संपूर्ण हिंदी की बात करें तो अर्थालंकार सौ प्रकार के होते हैं। इसमें दो प्रमुख अंग होते हैं जो कि अभी हम जब अलंकार पढ़ना शुरू करेंगे तो उसमें दो चीजों को खास तौर से पढ़ेंगे, उसको हम देख लेते हैं। उपमेय और दूसरा है उपमान। ठीक है, उपमेय कहते हैं मुख्य बात, जिसके विषय में बात हो रही हो, ठीक है। जब किसी चीज के बारे में, जिस चीज के बारे में काव्य लिखा जा रहा है वही उपमेय होता है। जब आगे हम काव्य पढ़, ये अलंकार, अर्थालंकार पढ़ेंगे, चाहे वो रूपक हो, उत्प्रेक्षा हो, उपमा हो, तो उपमेय की उपमान से तुलना, उपमेय की उपमान की संभावना, ऐसे शब्दों का प्रयोग करेंगे। इसीलिए इन दोनों को जान लेना बहुत जरूरी है, ठीक है। मुख्य बात जिसके विषय में बात हो रही हो, काव्य में जिसके विषय में बात हो रही हो वह उपमेय होता है, ठीक है। या जनरली क्या होता है, मानव शरीर का कोई अंग, ठीक है, उसके बारे में बात की जाती है। और उपमान क्या होता है, मुख्य बात जिससे जो ये मुख्य वस्तु है कि तुलना हो रही हो, ठीक है, ठीक है। इसमें क्या चीजें आती हैं, प्राकृतिक चीजें आती हैं। क्या? प्राकृतिक चीजें, ठीक है। प्राकृतिक चीजें क्या हैं, यानी कि जिसे भगवान ने बनाया हो, जिसे भगवान ने बनाया हो। सूरज, चंदा, तारे, पेड़ पौधे, फूल, कली, नदी, पहाड़, इस सब तरह की चीजें उपमान में आती हैं, ठीक है। अब हम आगे अर्थालंकार के जो प्रकार है मेन, सारे प्रकार हम नहीं पढ़ पाएँगे, मैं बता रही हूँ, उतना समझने का भी नहीं है, उतना एग्जाम में भी नहीं आता है, पर जो मेन मेन आने हैं, जो हमारे एग्जाम्स में आते हैं, जो हमारे लिए ज़्यादा वैल्यूएबल है, उनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पहला हमारा है उपमा अलंकार।
समान धर्म, शोभा, गुण आदि के आधार पर एक वस्तु की तुलना दूसरे से की जाए, वहाँ उपमा अलंकार होता है। ठीक है, दूसरे शब्दों में हम कहें कि जब किसी चीज के गुण मिल रहे हों, धर्म मिल रहे हों, स्वभाव मिल रहे हों, स्वभाव, ये आदि चीजें मिल रही हों, तो दो चीजों में समानता हो, ठीक है, जब तुलना की जाए वस्तु की तुलना दूसरे से, रुकिए देखिए, तुलना या समानता की जाए, ठीक है, ये कहा जाए ये इसके समान है, ये इससा है, ये इसके जैसा है, ये इसके तुल्य है, ठीक है, माँ बाप भगवान तुल्य है, तो ये सारी चीजें उपमा अलंकार में आती हैं, जिससे एक चीज की तुलना दूसरे से की जाए, वहाँ उपमा अलंकार होता है। ठीक है, किसी चीज को दूसरे चीज के समान बताया जाता है। पहचान, इसकी मेन पहचान क्या होती है? पहचानने के लिए आप क्या क्या करेंगे कि वाक्य जो पंक्तियां हैं, सा, सी, सो, सम, जैसा, तुल्य, ठीक है, इन शब्दों का प्रयोग होता है। ठीक है, जब हम उपमा अलंकार के की बात करते हैं तो इन सा, सी, सम, सो, सम, जैसा, तुल्य, इन शब्दों का प्रयोग उस वाक्य में, उस काव्य में अवश्य होगा। वहाँ पे आप पहचान जाइएगा इन सब का प्रयोग होने पर कि यहाँ पे यहाँ उपमा अलंकार ही होता है, ठीक है। उपमा अलंकार के क्या होते हैं? चार अंग होते हैं। इसका चलिए एक उदाहरण भी आपको बता देती हूँ। जैसे राम मुख कमल सा सुंदर, ठीक है। तो इसमें राम के मुख की, मुख क्या है? शरीर का अंग है, कमल क्या है? प्राकृतिक चीज है, और कमल सा मतलब उसकी तुलना दी गई, किसकी तुलना? सुंदरता की तुलना, राम के मुख के सुंदरता की तुलना कमल से की गई, तो यहाँ पे उपमा अलंकार हो जाता है। अब हम आपको बताते हैं उपमा अलंकार के अंग। के अंग, उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं। पहला उपमेय, दूसरा उपमान, तीसरा वाचक शब्द और चौथा समान धर्म। ठीक है, इस तरह से हम देखते हैं कि उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं। ठीक है, उपमेय क्या होता है? जिसकी तुलना दी जाए। क्या होता है? जिसकी तुलना दी जाए। ठीक, उपमान क्या हो गया? जिससे तुलना दी जाए। ठीक है, वाचक शब्द क्या हो गया? जिस शब्द के माध्यम से तुलना दी जाए। ठीक है, और समान धर्म क्या हो गया? जिस गुण की तुलना की जाए, ठीक है। इसके चार अंग कौन कौन से हो गए? पहला अंग उपमेय, दूसरा उपमान, तीसरा वाचक शब्द, वाचक यानी जिस शब्द जो बोला जाता है, चौथा समान धर्म। चार चीजें उपमा अलंकार में होती है। उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं, ठीक है। तो जैसे हमने ये उदाहरण लिख, लिखा था राम मुख कमल सा सुंदर, तो इसमें ये चारों अंग विद्यमान है। जैसे उपमेय क्या हो गया, जिसकी तुलना की जाए। हमने आपको बताया था कि उपमेय सदैव मानव शरीर का अंग होता है। तो राम का मुख, चाहे आप यहाँ पे मुख लिखें, मैं दूसरी पेन से लिखूं जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। ये क्या हो गया, राम मुख, उपमेय हो गया, ठीक। किससे तुलना दी गई? अब प्राकृतिक चीज क्या है, कमल है, तो किससे तुलना की गई, कमल से। अब इसमें वाचक शब्द किसका प्रयोग हुआ? वाचक शब्द सा, तो वाचक शब्द यहाँ पे सा हो गया। जिस शब्द के माध्यम से, तो सा के माध्यम से ही कमल सा सुंदर तुलना दी गई। और समान धर्म, समान धर्म किस गुण की तुलना दी गई? सुंदर होने की। तो सुंदर क्या है, कमल भी सुंदर होता है, राम का मुख भी सुंदर होता है, तो राम मुख कमल सा सुंदर, तो राम का मुख और कमल के सुंदरता, तो कौन सा गुण की तुलना की गई? सुंदर, ठीक है। तो ये चारों अंग हो गए। अगर हम इसकी बात करें यहाँ आपके पहचान की, तो राम मुख आपका हो गया उपमेय, ये हो गया उपमान, और ये हो गया वाचक, और ये हो गया समान धर्म। इतनी चीजें मेरे ख्याल से आपको रट गई होंगी। एक चीज और ध्यान रखिएगा कि वाचक के तुरंत पहले उपमान होता है, ठीक है। उपमा अलंकार में वाचक शब्द, ये सा सी से सब, ये वाचक शब्द है, इससे तुरंत पहले ही उपमान होता है, ठीक है। तो उपमान अगर आपको पहचानना है, आप भूल जाते हैं कि वो प्राकृतिक चीज होती है, तो इससे इन शब्दों से जस्ट पहले जो शब्द होता है वही उपमान होता है, ठीक है। इतनी चीजें आपके समझ में आ गई, I hope समझ में आ गई होंगी। किसी तरह की कोई दिक्कत होती है, परेशानी होती है, तकलीफ होती है, नहीं समझ में आता है, कमेंट सेक्शन में आप जरूर डालिएगा, ठीक है। अब ये जो अंग होते हैं, इन्हीं अंगों के आधार पर उपमा अलंकार को डिवाइड किया गया है, ठीक है। अब उपमा अलंकार भी दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, देख लेते हैं वो दो प्रकार कौन कौन से हैं।
उपमा अलंकार के दो प्रकार हैं, ठीक है। पहला है पूर्णोपमा, ठीक है। पूर्णोपमा का मतलब होता है कि जिसमें जो चारों अंगों की हमने बात की थी, जिसमें उपमा के चारों अंग विद्यमान होते हैं। अब चारों अंग उपमेय, उपमान, वाचक, समान धर्म, ये चारों अंग विद्यमान होते हैं। कैसे? उदाहरण से मैं बताती हूँ। जैसे हमने कहा पीपर पात सरिस मन डोला, इसका, इसमें कवि ने क्या कहा है? पीपर पात सरिस मन डोला, पीपर के पत्ते के समान मन डोल गया। सरिस ये हमारा आ गया, सरिस यहाँ पे है, सा के साथ सरिस मैं लिखना भूल गई थी, सरिस भी होगा, यानी समानता दी गई। तो यहाँ पे उपमा अलंकार हुआ। अब पूर्णोपमा कैसे हुआ? तो पीपर पात, पीपर पात क्या है? प्राकृतिक, यानी कि ये उपमान है। प्राकृतिक चीज मैंने आपको बताया था उपमान है। और उसके किसके पहले तुरंत होता है? सरिस, यानी कि वाचक के तुरंत पहले, ठीक। और मन क्या है? मन शरीर का ही पार्ट है, तो ये क्या हो गया? उपमेय। तो मन की तुलना पीपल के पत्ते से हो रही है। कौन से गुण से हो रही है? समान धर्म क्या है? डोलने से। पीपल का पत्ता बहुत हल्का होता है ना, जल्दी जल्दी डोलने लगता है, वैसा मन भी हल्का होता है, बहुत जल्दी डोलने लगता है। तो इस काव्य में वही कहा गया है, पी, पीपर पात सरिस मन डोला, यानी कि पीपल के पत्ते के समान ही मन डोलने लगा। तो यहाँ पे डोलना, डोलना क्या हो गया? समान धर्म हो गया, ठीक है। इस तरह से हम देखते हैं कि उपमा अलंकार के चारों अंग इसमें विद्यमान है, इसलिए ये पूर्णोपमा हो गया, ठीक है। हम दूसरा आता है लुप्तोपमा। दूसरा पार्ट क्या है? लुप्तोपमा, ठीक है, जिसमें जैसा नाम से ही समझ में आ रहा है पूर्णोपमा, जिसमें चारों अंग विद्यमान हो। लुप्तोपमा जिसमें किसी अंग कोई का लोप हो गया हो, लुप्त हो गई हो, जिसमें उपमा का कोई अंग लुप्त हो गया हो, ठीक है। अब इसका उदाहरण, इसमें चारों अंग विद्यमान है देखिए, और लुप्तोपमा में कोई एक अंग नहीं होगा, वो उसका उदाहरण मैं देती थी। पड़ी थी बिजली सी विकराल, ठीक। यहाँ हम कह रहे हैं पड़ी थी बिजली सी विकराल, सी तो उपमा अलंकार तो आ ही गया। अब हम क्लियर करते हैं कौन सा अंग इसमें लुप्त है। सी, सी हमारा आया तो हम ये अपने आप जान गए ये क्या है, वाचक शब्द है, वाचक है। सा, सी, से, सम, सरिस, जैसा, तुल्य, ये सारी चीजें जो एक दूसरे की तुलना कराती हैं। अब बिजली क्या है, बिजली तो प्राकृतिक चीज हो गई ना, तो ये क्या हो गई, और वाचक के जस्ट पहले भी उपमान आता है, ये भी बताया है, तो दोनों तरीके से ये बिजली क्या हो गई, उपमान हो गई। अब विकराल, विकराल क्या हो गया, विकराल किसके समान, तुलना क्या किसकी दी गई है, विकराल होने की, बहुत विकराल भयंकर रूप है, तो ये क्या हो गया, समान धर्म हो गया। अब यहाँ देखिए हम ये नहीं समझ पा रहे हैं कि कौन पड़ा था बिजली के समान, विकराल किसका रूप था, तो पड़ी थी। अब यहाँ अगर कुछ होता कि कौन पड़ा था, ये देखिए यहाँ पे बात को किसी का नाम तो दिया नहीं है, पड़ी थी, कोई थी जो पड़ी थी, स्त्रीलिंग है ये समझ में आ रहा है, पर कौन पड़ी थी, कैसे पड़ी थी, ये नहीं समझ में आ रहा है क्योंकि दिया नहीं है। यानी कि यहाँ पे किसका लोप है, उपमेय का। किसका लोप है, उपमेय लुप्त है, तो इसलिए यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा, लुप्तोपमा अलंकार होगा। ठीक, आई बात समझ में? अगर नहीं कुछ समझ में आ रहा है कमेंट सेक्शन में आप डालिएगा। तो उपमा अलंकार के दो पार्ट होते हैं, पूर्ण उपमा, लुप्तोपमा। इसके पहले देखिए चार अंग होते हैं, उपमेय, उपमेय यानी शरीर का कोई अंग जिसकी तुलना की जाए, उपमान यानी कि कोई प्राकृतिक चीज जिससे तुलना की जाए, वाचक शब्द सासी, से, सरिस, सम, जैसा, तुल्य, ये सारे शब्द और समान धर्म। समान धर्म यानी कि किसी गुण, कोई गुण जिसकी जिसका वर्णन किया जाए या जिससे तुलना की जाए। ठीक है, आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि वाचक शब्द से जस्ट पहले उपमान आता है। उपमान अगर जब हम उपमा अलंकार पढ़ेंगे तो वाचक शब्द से तुरंत पहले जो शब्द रहेगा वो उपमान ही रहेगा। ठीक, फिर उसके अंग, इन अंगों के आधार पर उपमा के दो प्रकार होते हैं, पूर्ण उपमा पूर्ण उपमा में जिसमें चारों अंग हो उपमा के, उपमान, उपमेय, वाचक शब्द, समान धर्म। दूसरा होता है लुप्तोपमा। लुप्तोपमा में या किसी एक अंग का, चारों अंग में से किसी एक अंग का लोप होता है। ठीक है, तो इस तरह से हमारा आज उपमा अलंकार हमने पढ़ा दिया। अब अगला हमारा आता है रूपक, उत्प्रेक्षा, इन सब की बात करेंगे। बहुत ज्यादा ना हो जाए क्योंकि इन चीजों में पार्ट के सब पार्ट हैं तो हो सकता है समझने में आपको दिक्कत हो, इसलिए सारी डिटेलिंग एक साथ नहीं कर रही हूँ। कल वैसे भी आपको ज्यादा पढ़ा दिया था, आ, कुछ स्टूडेंट्स बोल रहे थे थोड़ा ज्यादा हो गया, तो इसलिए मैं आपको धीरे धीरे पढ़ाती रहूंगी जैसे आपको समझ में आए। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो एक ही कंटेंट में समझनी होती हैं, तो उसके लिए मुझे ज्यादा देर आपको पढ़ाना ही होगा। पर ये चीजें ऐसी हैं कि आपका समझ लेना ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ये रटने से याद होंगी नहीं, समझने से ही याद होंगी। तो इस तरह से मैं आपको आज इतना पढ़ाती हूँ। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जो हमारे अलंकार हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। और वीडियो बंद करने से पहले लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट जरूर कर दीजिएगा और प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट का ध्यान रखिएगा। मेरी वो टॉनिक है, जैसा आपको बताती हूँ, टॉनिक देते रहिए और वीडियोस देखते रहिए, समझते रहिए। आपकी प्रॉब्लम्स कमेंट सेक्शन में डालते रहिए, मैं डाउट्स क्लियर करती रहूँगी। नेक्स्ट वीडियो आने तक के लिए धन्यवाद।